Hello students, you welcome in our YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं RS Aggarwal की Exercise 1C के Question नंबर 8 के बारे में। तो देखिए यहाँ पे आपके सारे आंसर्स लिख दिए गए हैं, लेकिन जो आपके क्वेश्चंस हैं वो आपकी बुक में ही हैं, तो इसलिए इन को, इन क्वेश्चन आंसर्स को अच्छे से समझने के लिए आप अपनी बुक फटाफट ओपन कर लीजिए, क्योंकि हम सारे आंसर समझाते आ रहे हैं लेकिन आपको क्वेश्चन बुक में ही मिलेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन नहीं लिखे हुए हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है, using the rearrangement property find the sum. हमें क्या करना है, सम तो निकालना है, सम तो फाइंड आउट करना है, और सम कैसे निकालते हैं, एलसीएम लेके, लेकिन रीअरेंज प्रॉपर्टी का यूज करके। मीन जो भी आपको टर्म्स दे रखे हैं, जो भी आपको Rational Number दे रखे हैं, उसको आपको पहले अरेंज करना है, then उसके बाद आपको सम फाइंड आउट करना है। तो देख लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, four upon three plus three upon five plus minus two upon three plus minus eleven upon five. अब आप इसको कैसे अरेंज करेंगे, देखिए ये आपका फोर अपॉन थ्री है, मीन्स बेस में थ्री है, इसके भी बेस में थ्री है, तो आप इन दोनों को एक साथ लिख लीजिए, four upon three plus minus two upon three. अब जो बचे हुए नंबर्स हैं उनको आप एक साथ लिख दीजिए, मीन्स आपका कितना हो जाएगा, plus three upon five plus minus eleven upon five. अब आपने जो भी पेयर्स बनाए हैं उनका आप एलसीएम ले लीजिए अलग अलग। अगर आप फर्स्ट पेयर का एलसीएम लेंगे तो आपका थ्री आ जाएगा, ऊपर कितना बचेगा, फोर माइनस टू। आप सेकंड पेयर का एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव, और ऊपर क्या बचेगा, थ्री माइनस इलेवन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका मेंशन हो रहा है, फोर में से टू जाएगा तो कितना बचेगा, टू, और थ्री में से इलेवन जाएगा तो माइनस के एट। अब आपको सम फाइंड आउट करना है, क्योंकि आपने अरेंज कर लिया, मिनिमाइज कर लिया क्वेश्चन को, काफ़ी हद तक सॉल्व भी कर लिया। अब लास्ट स्टेप बची है, थ्री और फाइव का एलसीएम ले लीजिए। थ्री और फाइव का एलसीएम लेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, फिफ्टीन। अब आप देखिए थ्री की टेबल में फिफ्टीन कितनी बार आता है, फाइव बार। फाइव का ऊपर मल्टीप्लाई करा कितना हो जाएगा, टेन, और थ्री की टेबल में फिफ्टीन कितनी बार आता है, फाइव बार, वो सॉरी फाइव की टेबल में फिफ्टीन कितनी बार आता है, थ्री बार, थ्री का ऊपर मल्टीप्लाई करा माइनस ट्वेंटी फोर। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, माइनस फोर्टीन अपॉन फिफ्टीन। ये आपका पहला क्वेश्चन हो चुका है। अब देखते हैं इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमसे क्या कह रहा है, minus eight upon three plus minus one upon four plus eleven, मतलब plus minus eleven upon six plus three upon eight. इसमें आपको क्या करना है, पेयर बनाना है। तो पेयर कैसे बनाएंगे, देखिए आपने पेयर बनाया थ्री और सिक्स वाले का, मीन्स अगर आप इसका एलसीएम लेंगे तो आप इजीली ले सकते हैं। आप इन दोनों का पेयर बना दीजिए। इन दोनों का हमने पेयर बनाया, कितना था आपके पास, minus eight upon three plus minus eleven upon six. आप इसका पेयर बनाएंगे, सिक्स एलसीएम हो जाएगा, थ्री की टेबल में कितनी बार आता है, टू बार, और टू का ऊपर मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस सिक्सटीन, यहाँ पे कितना हो जाएगा, इलेवन। तो इन इसको अगर आप प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, minus twenty seven upon six. इसी टाइप से आप दूसरा पेयर सॉल्व करेंगे तो आपका ये आ जाएगा और वन अपॉन एट आ जाएगा। अब आपको अगेन एलसीएम लेना है, आप इस टर्म का एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर, तो ऊपर कितना आ जाएगा, minus one zero eight plus three. आपने इसको सॉल्व आउट करा, कितना हो गया, minus one zero five upon twenty four, means thirty five upon eight आपका ये फाइनल आंसर आ चुका है। अब इस क्वेश्चन का हम थर्ड पार्ट देखते हैं। ठीक है, थर्ड पार्ट में आपसे क्या कह रहा है, minus thirteen upon twenty plus eleven upon fourteen plus minus five upon seven plus seven upon ten. तो आप पेयर बनाइए, तो पेयर देखिए मिडिल के दोनों एक साथ ले लीजिए और बाहर की साइड के दोनों एक साथ ले लीजिए, दोनों जो नंबर बाहर की साइड हैं। क्यों? क्योंकि उसमें ट्वेंटी और टेन है और ट्वेंटी और टेन का एलसीएम आप इजीली निकाल सकते हैं, ट्वेंटी होगा। और मिडिल में क्या है, फोर्टीन और सेवन, फोर्टीन और सेवन का एलसीएम कितना हो जाएगा, फोर्टीन। तो देखिए आपने ये सॉल्व करा तो आपके पास इतना आ गया और दूसरा पेयर सॉल्व किया तो आपके पास ये नंबर आ गया। अब इसको देख सकते हैं, पहला पार्ट आपने सॉल्व करा वन अपॉइंट ट्वेंटी, दूसरा पार्ट आपने सॉल्व करा वन अपॉइंट फोर्टीन। आप अगेन एलसीएम लीजिए, ट्वेंटी और फोर्टीन का जो एलसीएम है आपका वन फोर्टी आ जाएगा। आप इसको सॉल्व करेंगे तो सेवन प्लस टेन हो जाएगा। ठीक है, तो फाइनल जो आंसर आएगा वो आ जाएगा आपके यहाँ सेवनटीन अपॉन वन फोर्टी। अब इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट बचा है वो हम देख लेते हैं और फटाफट इसे फिनिश करते हैं। देखिए लास्ट पार्ट में क्या दे रखा है क्वेश्चन में, minus six upon seven plus minus five upon six plus minus four upon nine plus minus fifteen upon seven. इसमें आपको पेयर बनाना है। आप पेयर बनाएंगे तो आप कैसे बना सकते हैं, देखिए सेवन सेवन वाले आप ले लीजिए और सिक्स और नाइन ले लीजिए। तो सेवन सेवन वाले ले लेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स अपॉन सेवन और क्या बचा आपका plus minus fifteen upon seven. तो आप सेवन एलसीएम लेंगे कितना बचेगा, minus six minus fifteen means minus twenty one upon seven, ये आपका आ गया। और minus twenty three upon eighteen, तो आपका कितना बचा, minus fifty four minus twenty three upon eighteen, इसको सॉल्व करा minus seventy seven upon eighteen, ये आपका फाइनल आंसर आ चुका है। ठीक है, मीन्स इस क्वेश्चन के आपके चारों पार्ट सॉल्व हो चुके हैं। अब जो इसके आगे के पार्ट्स हैं नाइन टू फोर्टीन वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.